नमस्कार दोस्तों, मैं VARSHA BHAWSAR, मेरे चैनल Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ बहुत ही जल्दी से बनने वाला नाश्ते की रेसिपी, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है, बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें सबसे पहले आवश्यकता होगी आलूओं की। तो मैंने यहाँ पर दो आलू लिए हैं, ये कच्चे आलू हैं। तो आलूओं का छिलका निकाल देते हैं और इसके बाद हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर आलू मैंने कद्दूकस कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, आलू में बहुत ज़्यादा पानी होता है तो इन पानी को थोड़ा सा हम निचोड़ देते हैं इस तरह से। तो आपसे जितना पानी निचोड़ने के बने आप उसका सारा पानी निकाल दीजिए। आप चाहें तो किसी छन्नी की सहायता से या किसी कपड़े के अंदर रख के भी इसका पानी निकाल सकते हैं। तो ये देखिए, आलू को मैंने यहाँ पर पानी निकाल दिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज, इसी के साथ डाल देते हैं एक हरी मिर्च, जिसे भी बिल्कुल बारीक कट किया हुआ है। साथ ही मैं डाल रही हूँ एक चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट, आधे चम्मच हम यहाँ पर चिली फ्लेक्स डाल देते हैं। आप इसकी जगह यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। और आधे ही चम्मच मैं यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ। आधे चम्मच हम डालेंगे हल्दी पाउडर। और अब हम क्या करेंगे, इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए, सभी चीज़ें मैंने यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर ली है। तो अब हम यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा करके बेसन ऐड करेंगे। बेसन हमें यहाँ पर एक साथ नहीं डालना है। तो पहले मैं यहाँ पर दो चम्मच बेसन ऐड कर रही हूँ, लेकिन अगर आवश्यकता हुई तो थोड़ा बेसन मैं इसमें और ऐड करूँगी। तो बेसन डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर आप हाथों से मिक्स करेंगे तो ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा, क्योंकि आप इसे जैसे जैसे मिक्स करते जाएंगे आलू अपना पानी छोड़ता जाएगा। तो मैं यहाँ पर एक चम्मच बेसन और डाल देती हूँ। और साथ ही हम यहाँ पर नमक भी डाल देते हैं। तो मैंने एक चम्मच नमक का यूज़ किया है, आप अपने स्वाद अनुसार नमक ले लीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आप आलूओं का पानी नहीं निकालेंगे तो आपको इसमें जो बेसन है बहुत ज़्यादा ऐड करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बेसन और आलू अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं बारीक कटी हुई धनिया पत्ती। तो यहाँ पर मैंने इसका गाढ़ा गाढ़ा घोल बना के तैयार किया है। तो इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने इसका बैटर रखा हुआ है। तो गैस चालू करके गैस पे मैंने तवा रखा है। तवे को हम थोड़ा सा गर्म कर लेते हैं। इसके बाद में इसे तेल लगा के चिकना कर लेती हूँ और गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। और अब हम इसमें ये जो घोल बना रखा है हम डाल देंगे। तो बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, हम इसकी छोटी छोटी टिक्कियाँ जैसी बनाएंगे। देखिए इस तरह से, ताकि ये सभी तरफ से अच्छे से सीख भी जाएं और बनाने में भी आसानी हो और जब हम इसे पलटें तो ये टूटे भी नहीं। तो देखिए इसी तरह से मैं बाकी बची हुई भी बना लूँगी।
तो इसे आप अपने के बच्चों के Tiffin में भी दे सकते हैं या फिर बारिश के मौसम में आप इसे चटनी के साथ, सॉस के साथ खाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। और बनाना बहुत ही आसान है, केवल पाँच मिनट के अंदर ये बनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने चार बना के रख लिए हैं। एक बार आप जितनी आसानी से आ जाए उतने आप बना लीजिए। और अब हम इसके ऊपर भी थोड़ा सा तेल लगा देते हैं। बहुत ज़्यादा तेल की आवश्यकता नहीं होती है, बहुत ही कम तेल में बनकर तैयार हो जाता है। तो एक तरफ से जैसे ही थोड़ा सा फ्राई होता है हम इसकी साइड चेंज कर देंगे। देखिए इस तरह से। तो सभी को मैं पलट देती हूँ। और गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है क्योंकि हमने यहाँ पर कच्चे आलू डाले हैं। अगर आप हाई फ्लेम पे इसे पकाएंगे तो बाहर से तो इनका कलर डार्क हो जाएगा, लेकिन अंदर से आलू थोड़े कच्चे रह सकते हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर सा कलर आ चुका है और बाहर से बहुत ही क्रिस्पी से हो चुके हैं। तो अब मैं इन्हें बाहर निकाल लेती हूँ। तो आप इसे हरी चटनी या सॉस के साथ एंजॉय कीजिए। और अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर से कीजिए। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।